Hello everyone, welcome to the online session of Azad High School. आज हम करेंगे Class 6 की English subject का chapter number 14, जिसका नाम है The Necklace, यानि कि हम इसमें एक हार के बारे में पढ़ेंगे. आए चाप्टर को पढ़ना स्टार्ट करते हैं. बहुत साल पहले एक बहुती खुबसूरत और बहुती चामिंग लड़की का जनम हुआ था. उसकी खुबसूरती और सुन्दरता को देख कर इतनी ही जादा सुन्दरता थी कि लोग समझते थे कि वो एक लगजीरियस लाइफ जीने के लिए बनी हुई है. लगजीरियस लाइफ वो होती है जिन्दगी बुक की जो कीमती कपड़े पहने, एक्सपेंसिव जोलरी पहने एक बड़े से मैंचन में रहे. ठीक है? सबको लगता था वो ऐसी ही जिन्दगी जीने के लिए बनी हुई है. और सबको ऐसा भी लगता था कि वह इतनी खूबसूरत है कि कोई भी अमीर आदमी उसे अपनी पत्नी बनाने के लिए तयार रहे था. लेकिन किसमत इतनी ट्रिकी होती है, इतनी कमाल का खेल खेलती है कि उसका जो जनम हुआ वो एक पूर फैमली में हुआ. एक गरीब घर में. ठीक है. उनके पास दहेज में देने के लिए पैसे भी नहीं हुआ करते थे. फैनली उसकी शादी एक छोटे से क्लर्क के साथ हुई. जिसका नाम लोजेल था. ठीक है. वो मिनिस्टिर आफ एड़ुकेशन में क्लर्क का का काम करता था. और फिर बाद में उसे सब मैडम लोजेल के नाम से जाने लगे. बट वो अपनी लाइफ के साथ बहुत ही नाखुश थी. ठीक है. उसे लगता था कि वो इतनी ब्यूटिफुल और क्लेवर है. लेकिन किसमत ने इसके साथ क्या किया है. उसे एक बड़े रिच घर में क्यू बड़ा सा सैलोन, इसके एक बड़ा सा घर होगा, बड़ा सा कमरा होगा, जो डैकुरेटिड होगा, एंटीक चीजों से, सिल्क के परदे लगे होंगे, एकदम कीमती-कीमती, बहुती ब्यूटिफुल तरह के फरनीचर होंगे, अच्छे-च्छे ओर्निमेंट्स होंगे उस दिनर के लिए, तो जो उसका हजबन था, उसने कहा, बहुती आराम से, एक ठिक सूप, जिसको ब्रॉथ पुलते हैं, ठीक है, तो उसने कहा, ब्रॉथ, इससे बहतर क्या हो सकता है, उसने इमेजिन किया, एक खाना सिल्वर प्लेट में सर्व होता हुआ, अब मैडम लोजेल के पास कोई भी अच्छे कपड़े नहीं थे, कोई भी अच्छे ज्वैलरी नहीं थी, कुछ भी नहीं था, जो भी चीज़े थी, जो भी उसको पसंद था, उसके पास कुछ भी नहीं था, बट उसके पास एक दोस्त थी, जो उसकी स्कूल फ्रेंड थी, वो बहुत अमीर थ लेकिन उसे उसको विजिट करना अच्छा नहीं लगता था क्योंकि वो जब भी अपनी दोस के पास जाती थी तो उसकी लगजीरियस लाइफ देखके उसे अपने आप पे ही बहुत दुख होता था अपने आपको वो बहुत सौरी फील करती थी इसलिए वो उससे कम ही मिलती थी एक शाम को उसका हस्बेंट घर आया बड़े ही एकसाइटमेंट में और हार्थ में एक एनवलप उसने पकड़ा हुआ था और वो क्या गहता है देखो मैं तुमारे लेकुछ लाया हूँ स्विटली उसने वो पेपर था वो फाड़ा और उसके अंदर से एक प्रिंटेड कार्ड निकाला ठीक है और क्या कहा देखो क्या लिखा है इस पे यानि की मिनिस्ट्र अफ एजुकेशन से उनको एक इंविटेशन आया था उनके वहाँ पे कोई पार्टे थी उसका इंविटेशन मिला था जो जनवरी 18 को होने वाली थी अब ये सुनके वो खुश होना चीए था बट उसने वो लिफाफा लिया और टेबल पे फैंक दिया और कुछ बड़बडाने लगी कि ये मेरे किस काम का है तो उसका हजबन बोलता है क्यों डार्लिंग मुझे तो लगा था ये सुनके तुम बहुत जादा खुश होगी तुम कभी भी बाहर नहीं गई हो और ये बहुत ही बड़ा ओकेजन है ठीक है मैंने कितनी महनत की है इसको पाने के लिए सब को ये नहीं मिलता है सिर्फ कुछी कलर्क को ये मिलता है और बहुत ही बड़े बड़े लोग वहां आएंगे तो फिर वो अपनी फियूरे सांखों से देखती और कहती ये इस चीज़ का मैं क्या करूँ मैं क्या पहन के जाओंगी उसमें तो फिर वो जो लोजेल होता है वो थोड़ा हकलाते हुए कहता है तुम वो वरी ट्रिस पहनना है न जो तुम थेटर में पहन के गई थी वो तुम पे अच्छी लगती है ये सुनके मैडम लोजेल रोने लगती है फिर उसका husband थोड़ा घबरा जाता है बोलता है क्या हुआ क्या हुआ तुमें क्यों तुम रो रही हो फिर वो क्या कहती है nothing वो बोलती है मैं इस party में नहीं जा सकती मेरे पास कुछ भी अच्छा पहनने के लिए नहीं है अब उसके husband का तुछ दिल तूड़ जाता है वो कहता है कि मठिल्दा तुमें कितना चाहिए बताओ कितने पैंसे का एक अच्छा ड्रेस आएगा फिर मठिल्दा सोचती है थोड़ी देर तक वो सोचती है कितने पैंसे लगेंगे मैं कुछ उतने पैंसे मागूँगी कि जितना उसका husband refuse या मना ना कर पाए काफी देर के बाद वो बोलती है कि exactly तू नहीं कह सकती हाँ पर 400 फ्रांक्स काफी होंगे अब ये सुनकर उसका husband थोड़ा पीला पड़ जाता उसने इतना ही same amount काफी टाइम से वो बचा करके रख रहा था क्यूंकि उसने गन खरीदनी थी पर कोई बात नहीं वो फिर भी बोल देता है ठीक है मैं तुमें 400 फ्रांक्स दे दूँगा अब जब डे आता है पार्टी का तो मैडम लोजेल जो होदी है तो बहुत घबराई हुई लगती है ठीक है अब एक शाम को उसका husband जो है वो उससे कहता है अब क्या हुआ तुमें तुम इतना odd behave क्यों कर रही हो फिर वो कहती है कि मैं अपने नए dress के साथ क्या करूँ मैं उसके साथ कुछ मैचिंग जोइलरी ही नहीं तो फिर उसका husband कहता है तुम कितनी stupid हो जाओ तुम अपनी दोस्त मैडम फ्रॉस्टेर के पास तुम उससे कुछ हिकीमती जोइलर्स जो होते हैं जोइल वो मांग लेना उधार मांग लेना तुम तो उससे अच्छे से जानती है वो तुम्हारी दोस्त है फिर उसकी पत्नी बोलती है हाँ मैंने तो यह सोचा ही नहीं तो next day वो अपने friend के पास जाती है उसको सारी चीज़े बताती है तो जो मैडम फ्रॉस्टेर उसकी friend होती है वो उसको अपने ड्रेसिंग रूम में ले जाती है और बोलती है कि choose my dear तुम इसमें से कोई भी अच्छा सा एक necklace choose कर लो फिर मैडम लोजेल एक fine diamond का necklace उठाती है जो उसके gown के साथ बिलकुल match कर रहा होता है जब वो पार्टी में जाती है तो वो ही center of the attraction होती है सब उसको notice कर रहे होते है हर आदमी उसके साथ dance करना चाहता होता है सभी औरतें उसकी बहुत तारीफ करती है ये सब compliment सुनके मैडम लोजेल बहुत ही जादा खुश हो जाती है वो उसकी जिन्दगी का सबसे अच्छा दिन था जब वो घर पहुँचते हैं तो वो देखती है कि जो उसने necklace लिया था वो गायब है उसने हर जगा ढूंडा वो डर गई अरे अब मुझे जेल जाना पड़ेगा हम सब कुछ बेच के भी इतना कीमती 36,000 फ्रांक का चीज ये जो necklace था वो नहीं ले सकते हैं फिर उन्होंने क्या किया इससे मतलब कि prison से बचने के लिए अपने घर का सब कुछ बेच दिया एक छोटे से घर में shift हो गए जो भी उसने बड़ी बड़ी luxurious life जीने का ख्वाब देखा था वो सब गया पानी में उसे extra काम करना पड़ा ताकि वो पैसे जमा कर पाए दस साल बाद जितने भी पैसे उन्होंने वो necklace उन्होंने जो replacement के लिए necklace के लिए पैसे लिये थे उधार वो फिर वो चुका पाई finally, बट तब तक उसकी सारी beauty चली गई थी अब हम सोचते हैं कि क्या होता अगर वो necklace गुमना हुआ होता क्या पता किसको पता है जिंदगी भी कैसी होती है एक ही second में क्या से क्या हो जाता है इसलिए how little is needed एक छोटी सी चीज़ आपकी जिंदगी बरबाद करने के लिए काफी होती है एक दिन जब वो जा रही होती है तो वो भी अपनी उसी old friend मैडम फ्रोस्टेर से अचानक से मिल जाती है जो अपनी बीटी के साथ वॉक कर रही होती है और जब वो उसको देखती है तो वो उतनी ही graceful और beautiful होती है but मैडम लोजेल decide करती है कि वो जाती है अपनी friend से मिलती है और सब कुछ उसको बताती है ठीक है वो बोलती है good morning जैनी the other did not recognize her कोई भी उसे मतलब जो मैडम लोजेल तो उसको पहचानी नहीं पाता है कोई भी तो वो फिर बताती है I am Matilda Loselle तो बोलती है oh my poor Matilda तुम तो पूरी बतल गई हो तो उसने बोलती है हाँ मुझ पे कुछ बुरा वक्त आया था जब मैंने तुम्हें लास्ट टाम देखा था उसके बाद तो मेरी जिंदगी में सिर्फ दुख ही दुखा है सिर्फ तुम्हारे कारण तो वो बोलती है मेरे कारण तो बोलती है तुम्हें याद है मैंने तुमसे एक डामेंड का लेकलिस लिया था उस डांस बॉल में जाने के लिए जो मिनिस्टरी ने और्गनाइस किया था तो बताती है हाँ मुझे याद है तो बोलती है वो मुझे गुम हो गया था तो बोलती है तुमसे गुम कैसे हो गया तुमने तुम्हे वो वापिस किया था तो फिर वो बताती है कि मैंने तुमें उस जैसा मिलता जुलता एक नया पीस लाके दिया था उस पीस को उसके पैसे चुकाने के लिए मुझे दस साल लग गए वो मेरे लिए बिल्कुल भी easy नहीं था हमारे पास बिल्कुल भी money नहीं थी ठीक है और well at last हमने कैसे ना कैसे करके पूरा तुम्हें पे कर दिया फिर ये सुनकर उसकी दोस्त मैडम फ्रॉस्टर थोड़ी दिर तक रुकी फिर उनने कहा कि तुमने मुझे replacement में diamond लेकलिस दिय फिर वो smile करती है और बोलती है कि मैं बहुत ही deeply mood हूँ कि तुम दोनों ने इतनी मेहनत करके इतना कुछ करके ये चीज़ें की बट मेरी प्यारी दोस्त पूर मटिल्डा वो जो मेरा necklace था वो एक knuckle थी असली diamond का नहीं था एक imitation थी imitation मतलब मिलता जलता नकली type का ठीक है वो ज थी हमारी story about the necklace यहाँ पर बताया है कि अगर वो अपनी दोस्त ये अपनी friend से पहले ही ये सब चीज़ें बता दे थी तो उन्हें इतनी मेहनत इतना दुख जहलने की जरुरत नहीं पड़ती और time के साथ साथ एक पल की जिने के लिए जो उसे इतने सालों का दुख जहलना प आपके पास जो चीज़ें हैं आप उसी में से ही खुशियां ढूंड सकते हो एक्स्ट्रा चीज़ों के लिए बाद में उसकी बहुत कीमत चुकाने पड़ती है तो इसलिए जो चीज़ें हैं उनमें ही अपनी जीवन को अच्छा बनाने की कोशिश करनी चाहिए तो आइए करते हैं अपना कॉंप्रहेंशन नमर वन चूस ती करेक्ट आंसर फिर्स वाइ दस दी ऑथर से दी लिटल गर्ल वस मेंट पर दी बेस थिंग्स इन लाइफ ए बिग हाउस लॉट्स जोलरी और अधर लॉक्शरी तो इसका है ऑप्शन बी शीज़ें शीज़ें हैं इसका है इसका है ऑप्शन A. Her husband was not very rich and could not spend too much money on her नमर त्री वट कैंड अफ़ा मैं वस मॉजेर लोजेल तो इसका है ऑप्शन B. He loved his wife and went to great length to keep her happy नमर 4. What kind of a woman was Madame Lozelle तो इसका है ऑप्शन A. She was never satisfied and envied other people फिफ्थ वाइड मैं लोजेल विज़ें विज़ें मैंडम फ्रॉस्टेर तो इसका है ऑप्शन C. Madame Lozelle wanted to borrow some jewellery from Madame Frॉस्टेर आगे है answer these questions Q1. What gives the indication that Monsieur Lozelle cared for his wife's happiness this answer है Monsieur Lozelle was willing to give up the money that he had been saving to buy a gun and give it to Madame Lozelle so that she could buy a new dress Q2. Why was Madame Lozelle always unhappy with her life तुसमें लिखेंगे आप Madam Lozelle was always unhappy with her life as she believed that she deserved to be very rich and live a luxurious life full stop all this however remained a dream Q3. Why could Mosner and Madame Lozelle have been sent to the prison तुसमें आप लिखेंगे तुसमें आप लिखेंगे Monsieur and Madame Lozelle could have been sent to the prison because they lost the borrowed diamond necklace full stop they could have been accused of stealing it Q4. What did Mosner and Madame Lozelle do when they could not find the necklace तुसमें आप लिखेंगे Mosner and Madame Lozelle had to buy a new necklace when they could not find the necklace that they borrowed Q5. How could Mosner and Madame Lozelle afford to buy a new necklace this answer है Monsieur and Madame Lozelle sold everything they had and borrowed the rest of the amount to buy a new necklace Q6. How did Monsieur and Madame Lozelle pay back 36,000 francs this answer है they sold their house and moved into a smaller one Q6. Monsieur Lozelle worked two jobs and Madame Lozelle had to do the house work all by herself Q7. What shock did Madame Lozelle receive in the end when she met Madame Frostier this answer है Madam Lozelle found out that the diamond necklace which she had lost was in fact not a real one but an imitation Q8. Do you think that Madame Lozelle's life became easier as she grew up from a small girl to a young woman why not this answer है Madam Lozelle's life became more difficult as she grew up full stop her greed and desire for a better life ultimately made them poor comma and she lost all her beauty that she was proud of आगे करेंगे हम vocabulary यहाँ आपको बहुत सारे words दिखाएगे हैं ठीक है English word जैसे की compliment की बोलने में है पर उसकी spelling उसके ही बोलने जैसा एक और word है compliment दोनों की अलग-अलग spelling है और इनके मतलब भी क्या होते हैं different different होते हैं B1 करेंगे हम exercise choose the correct meaning of the each word writes its number in the circle ancients ancients का meaning होता है B वाला worried about something और eager का meaning है A waiting impatiently for something second है employ तो इसका है option A use somebody or something for a particular task imply का मतलब होता है point out specifically third accept इसका है option A agree to take on something और second वाले accept का मतलब होता है C not including something fourth है incredible इसका है option B astonishing और incredulous का मतलब है option C not able to believe fifth है luxurious इसका है option C something which is of high quality and rich in texture और जो next दिया है luxuriant इसका है option B growing thickly and strongly six है averse इसका मीनिंग है option A not wanting to do something और adverse का मीनिंग होता है option C opposing और negative B2 में हमने words correctly चूस करने है number one the garage is wide enough for the car number two the king's body was born B-O-R-N-E away for the funeral second third I haven't seen Leela since six o'clock number four besides S second crayons we have paint the color we have paint and color pencil fifth I got a big raise R-A-I-S-E at work today number six his house is hidden among the trees number seven can I borrow a pen from you आगे है grammar part grammar part में आपको क्या दिखाया हुआ है model auxiliaries ठीक है यह जो could should would may might यह सब model होते हैं ठीक है जब इनको verb में auxiliaries की तरह use करते हैं तो यह हो जाते हैं model auxiliaries can और could कहाव हम इस्तमाल कब करते हैं can का इस्तमाल करते हैं जब हमें permission मांगनी हो ठीक है यह कुछ कहना हो किसी के बारे में जो एक particular चीज यह उसकी कोई ability है ठीक है कोई काम करने का तरीका यह कुछ कर सकता है उसके लिए हम can का use करते है could का use हम कब करते हैं जब हम चीजें past tense में बताए can का past होता है could जब भी कोई बात past में करनी है meaning same ही है कर सकता कर सकती ठीक है लेकिन past में तब हम could का इस्तमाल करते हैं इसके अलावा अगर ऐसी कोई चीजें कहनी हो जो अभी possible है या बाद में possible है होगी या नहीं होगी तब भी हम could का करते हैं इस्तमाल अगर आपने कोई suggest करना है कुछ चीजें कोई request करनी है तब भी हम could का use करते हैं ऐसी कोई चीजें जो ऐसी किसी चीजें के बारे में बात करना जो past में होने के chances थे पर अभी हुई नहीं है ठीक है ऐसा हो सकता था एक guess की तरह कोई question बनाना हो तब भी could का इस्तमाल होता है ठीक है आईए अब इसी को देखते होए करेंगे हम exercise C1 Use can or could correctly हमने can or could का इस्तमाल करना है correctly तो number one The tiger can be recognized by the orange and black strips number two Could you give me the directions to the mall please number three Diana can play the piano number four The plane crashed before the pilot could eject out number five John could have taken the bag with him number six Can you walk to the hospital while I park my car question mark number seven I could have helped had you asked me number eight you can sit if you are tired number nine what could have been the reason for who kai's early departure question mark number ten I could find an alternative route if you like C2 में आपको दिया है choose the correct phrase from the box to complete the passage number one Peter Can you help me question mark I don't know what to do Alex what can possibly be your problem question mark Peter I can't decide if I want to go to Italy or Africa Alex you can go to Africa Peter yes going to Africa has more appeal I could do some social work there I can work for the United Nations organization or I could even volunteer as a doctor तो बच्चों यहाँ पर आपका यह चाप्टर खतम होता है I hope आपको समझ माया होगा अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आए इसे लाइक जरूर करें Thank you so much and have a nice day Thank you